हमारा करता क्या है, वीएफडी सबसे पहले एसी सप्लाई को डीसी में बदलता है और फिर उस डीसी सप्लाई को एसी में बदलकर हमें आउटपुट दे देता है। फिर वीएफडी के माध्यम से मोटर के आरपीएम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमारा अगला सवाल ये उठता है कि वीएफडी लगाने के हमारे फ़ायदे क्या हैं। तो इसका पहला फ़ायदा ये है कि हम इसको अपने तरीके से हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं कम ज़्यादा। उसके बाद दूसरा फ़ायदा हमारा ये है कि हम इसको बिल्कुल स्मूथली तरीके से हम इसे चला सकते हैं। तीसरा फ़ायदा इससे ये है कि इससे हम पावर का भी सेविंग कर सकते हैं। जैसे कि अगर हमारा सात आठ एचपी का मोटर है अगर और इसे हमें अब पाँच एचपी का ही लोड पे चलाना है तो हम इसे उतना पे ही रन करा सकते हैं। अब बात आता है इसे चलाया कैसे जाता है। तो सिंपल सा इसमें आप देख रहे हैं कुछ इसमें हमारा जो इसी में हमें दिया हुआ है बटन बहुत सारा है, जिसमें आप एक पोटेंशियल मीटर देख रहे हैं, ये हमारा पोर्ट, इसे पोर्ट भी कुछ लोग बोलते हैं। पहली बात तो ये समझ लीजिए, इस ड्राइव को बहुत लोग वीएफडी के नाम से जानते हैं, बहुत लोग ड्राइव ही सिर्फ बोल देते हैं, बहुत लोग एसी ड्राइव बोलते हैं, बहुत लोग इसे इन्वर्टर बोल देते हैं और बहुत सारे लोग भी इसे कन्वर्टर भी बोलते हैं। तो इस तरह का अगर आपको कोई ड्राइव दिखा करके आपको बता रहा है, इस तरह के नाम रख रहा है, तो आप समझ जाइए कि इसी के बारे में बात हो रही है। तो ये जो पोटेंशियल मीटर है, इस पोटेंशियल मीटर से हम इसे क्या करते हैं, कम और ज़्यादा मोटर की स्पीड को कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं डिस्प्ले के जस्ट नीचे यहाँ पे एक ग्रीन कलर का हमारा बटन है, तो इससे हम क्या करेंगे, इससे हम अपने ड्राइव को रन करा सकते हैं। इसी के जस्ट नीचे हमारा एक रीसेट का बटन है, इस रीसेट बटन से हम कोई भी फॉल्ट को रीसेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये जो बाकी का बटन बचा हुआ है, इससे हम प्रोग्रामिंग को सेट कर सकते हैं। तो अब बात आती है इसे कितने तरीके से चलाया जाता है। ये पहला नंबर पे आता है लोकल स्विच से, और दूसरा रिमोट स्विच, तीसरा कम्युनिकेशन के ज़रिए। लोकल में क्या करते हैं हम, इसी डिस्प्ले पे जो दिख रहा है इसी के ज़रिए हम यहीं से ऑपरेट कर लेते हैं। दूसरा उसके बाद से हम रिमोट में क्या करते हैं, जो हमारा कंट्रोल होता है, जैसे ये देख रहे हैं कंट्रोल, इस कंट्रोल के ज़रिए हम इसे ऑपरेट कराते हैं। तो यहाँ से लेके हमें ड्राइव तक वायर बिछाना पड़ता है इसके लिए। और तीसरा कम्युनिकेशन जो होता है, इसमें क्या होता है, हम लैपटॉप हो गया या फिर एचएमआई हो गया, इसके थ्रू हम वहाँ से एक केबल के ही द्वारा बस जो हमारा केबल होता है जैसे डाटा केबल, उसके ज़रिए बस इसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। फाइनली बात आता है इसका कनेक्शन कैसे करते हैं। तो इसका कनेक्शन करने के लिए आपको सिंपल इसमें दो तरीके, या तो इसमें 220।